प्यारे बच्चों आप सबों का हमारे यूटूब चैनल इडू संधान में स्वागत है। आज देर रात बिहार SAC के द्वारा बिहार इंटर्मीडियेट मेंस एक्जामीनेशन से संभधी का अवस्यक सुचना डाला गया। जिसमें कहा गया कि पटना हाई कोट द्वारा इस परिक्षा को पुर्म निधारिती थी और थार्ध 13 दिसंबर 2020 को संचालन करने की अनुमति परदान कर दी गई है। प्रंतु इतने कम समय में इस परिक्षा का सही संचालन कतिपै संभव नहीं दिख रहा है। जिसका कारण की नाते हुए बिहार SSC ने कहा है कि कम से कम साथ दिन पुर्व आयोग के बेवसाइड पर परिक्षार्थियों को परवेश पत्र अपलोड होना चाहिए। ताकि परिक्षार्थी समय रहते उसमें आवस्चक सुधार कर सके। इसके अलावे बहुत सारे विद्धार्थी ऐसे भी होंगे जो अन्यराज में होंगे। तो वहां से उनको आने में समय लगेगा। इसलिए यह संभो नहीं है कि इतने कम समय में एक्जामिनेशन को कंड़क्ट करा जाए। इसके पास चार्थ की अगर डेट की स्लोट की बात करते हैं तो आगे चाकर सीडी इसका एक्जामिनेशन है। इसके आगे बिहार लोक सेवा आयो की परिक्षा है। जब ये दोनों परिक्षाय खतम होती है तो उसके बाद कई 200 विद्याले ऐसे होंगे जो अपने महा विद्यालियों की परिक्षाय कंड़क्ट करा रही होगी। अता बिहार SSE के लिए 25 बारत 2020 को दो पाली में एक्जामिनेशन कराने की बात कहा गया है। अता अब ये परिक्षा 25 दिसंबर 2020 को कराये जाएगी। इस परिक्षा से संबंधित साथ प्रैक्टिसेट हमारे टेलीग्राम चैनल इदू संधान टेस्रीज पर फ्री उपलब्द कराये जाएगा। इसके साथ ही साथ दो हिंदी के कुश्चन पेपर भी उपलब्द कराये जाएगे। आप हमारे टेलीग्राम चैनल इदू संधान टेस्रीज से जूर सकते हैं। जल्दी ही वहाँ पर टेस्रीज का सिध्यूल जारी कर दिया जाएगा। धन्यवाद।